हेलो स्टुडेंट्स मैसल्फ हित अभिलाशी श्यर्मा और माई चैनल जानकारी हित इक वरी फिर तोडेनाल एकनोमिक साब बहुत महद पुन टॉपिक जिदे असी गाल करांगे नेशनल इंकम दे बेसी कॉंसेप्स जिदे बीच डुमेस्टिक टेरेटरी एंड नॉर्मल रे इंगाल होएगी एग्रिगेर्ट्स लेटर तो नैशनल इंकम लेट्स मूव हैड विद मी टू डिसकस टूडेश कॉंटेंट बट फिर्स ओफाल वेरी इंपॉर्टेंट अलर्स सीधा कॉंप्लीट वीडियो तो गैट्टा मैक्सिमम और कॉंप्लीट कॉंटेंट सीधा वी अज दे टापिक्स दे वारे हैं ज दे टापिक्स जानतों पहला थोड़ी जानकर लिए दसां बड़े शबत बार-बार आनगें इंगलिश-ponjab willkommen रास्ट्री डुमेस्टिक दा मतलो क्रेलू करदे अंदर जिनू कहने ने क्रेलू मार्किट प्राइस बजार कीमत यसी तरह हम फैक्टर कोस्ट साधन लागत पॉड़क्ट असी कहने है उत्पाद नू इस तो इलावा कुछ टर्म्स होर ने जिना देवारे गाल करें डैप्रीशेशन पंजाबी देवीच कमी या असल शब्द यूज़ होने किसा वट इंडारेक्ट टेक्स अपरतक्खकर या असिद्दे टेक्स अपरतक्खकर इस तो इलावा नेट इंडारेक्ट टेक्स शुद्द अपरतक्खकर शुद्द असिद्दे टेक्स नेट फेक्टर इंकम फ्रॉम अब्रॉड यूज़ कर देए ए टर्म्स ते आन रख्यो अज़े टर्म्स नूँ समझन दे लई आउगल कर दें अज़े टापिक दी सब्तो पहला नेशनल इंकम की है नेशनल इंकम और नेट नेशनल पॉड़क्ट इस दा मॉनेटरी वेल्यो अफ आल फाइनल गूड़ और शुद्द राश्ट्री उत्पाद दा मतलव की हुंद है इक साल दे दोरान किसे आर्थिक टांचे दे विछ पैदा हुईयां सारियां अंतिम वस्तु आते सिवामाधा जो वित्ती मुल है जो धी कीमत है जिदे विचे विदेशा तो प्राप्त आमदन भी शामिल होंदी है उसनों असी किसे देशती रास्ट्री आमदन कहने है basic शबदेने अज़ों भी रास्ट्री आमदन गन्ना करदेने तां हर अर्थ विवस्थाच, हर अर्थ शाष्ट्री दा अपना अपना टांग है, तिन मेथोड यूज हों देने, सम अफ जिदे भीच तिन इंपोर्टन मेथोड देने, The three important measures to calculate national income of a country are Some of the value of all final goods and services produced under product method Some of the all incomes occurring to the factors of production i.e. rent, interest, profit and wages income method Some of the consumer's expenditure, net investment and government expenditure on goods and services expenditure method नहीं clear होया, आप आयनों break करके, एक एक टुकड़ें जवन के सिख दे रास्ट्री आमदन दी गन्ना दे तेन टांग ने, एक दा हों दे उत्पादन विदी नाल गन्ना कर रहा है जिदे विच किसे देश दे विच जिनिया और final goods दे services produce होने या ने उनना दे जोड़ कर लाने ने, टे उस समनों ही उस जोड़नों ही असी रास्ट्री आमदन के दने जो final goods and services पर्डिउस होई या उनना दे जोड़नों असी रास्ट्री आमदन दे नामनल जानने है clear हो गया, इस तो इलावा दूसरा टांग की है income method देना रास्ट्री आमदन करना, इस दे विच की हुंद है some of the all incomes accring to the factor of production उत्पादन दे चार साधन ने land, labor, capital ते entrepreneur उनना नू रिटर्ण्ज की मिल दियाने factor of production उनना दी आमदन दे साधन ने जिस रूप जो ननू प्रापत हों दी आमदन, rent, interest, profit ते wages income जो प्रापत होई है, जे करे सारे साधना दी इंकम दा जोड करती है ता रास्ट्री आमदन ने income method नार भी आजन दी है तीसरा है expenditure method the sum of the consumers expenditure किसे देश जड़े उपो उतादा जो खर्चा है जो net investment है, जो सरकार दा खर्चा है उनों जोड़ दो ता भी रास्ट्री आमदन आजन दी है जिन्नी आमदन हो यो खर्च, जिदे विच बचत जा investment शामिल है इस टांग देना तिन methods हों देने national income दे यह अपन नेक्स्ट वीडियो एक अलाग है जिते आसी complete तिन्डों methods देना नाल national income करनी सिखते है आँ एता असी सिख्रेसी national income की होंदी एही गल में इते पंजाबी देविच भी दसी है तो नो कि रास्ट्री आमदन गंदे तेन टांग ने एक ता उत्पादन वी दी है उत्पादन दी value कर लो एक की है जिन्नों असी income वी दी कहनने है आमदन वी दी उत्पादन दे साधना नो जो income प्राप्त होंदी है उन्हादा जोड कर लो एक expenditure method खर्च वी दी जो कुल खर्च होंदे है किसे आर्थिक टांचेच अर्थ विवस्ताच उन्हादा जोड कर लो उस तो बाद गल कर दे है आज दे टापिक अगे वाद बड़ा important टापिक है एक basic content से समझने जुरूरी ने जेकरा सी national income दे concept नो समझने है domestic territory of country किसे देशदा क्रेलूख है तर आम पाशाचा सी सोच दे है बड़ा असान काम है आग गल कर दे हैं थे domestic territory की हम दिया in common language the domestic territory of a nation means political territory of a nation in economics it refers to the economic territory which refers to the geographical territory administrated by a government within which persons, goods and capital circulate freely क्रेलू खेतर किनू कहने ने आम खेतर पाशा देविच असी जो साड़े देशा दे राजनितिक नक्षे ने उस सारे खेतर नू किसे देश दा क्रेलू खेतर कहने है पर अर्थशास्तर देविच जो तो सी क्रेलू खेतर दी गल कर देए ता उस देश दा पोगोलिक खेतर दा है ही नाली सरकार दोवारा ओ सारा एरिया जिसते सरकार परशाशन कर दी है जिनों सी पोगोलिक खेतर कहरे है उस्तों इलावा ओ सारा खेतर जिस दियां आर्थिक गतिविदियां आमदन दा हिस्सा बन दियाने जिस दे वीच व्यक्ति, वस्तुआ, पुंजी, अजाद रूप दे वीच कुम दियाने ओ दे वीच पानी वाला एरिया भी हुंद है ये सारा देश्टी, डिमेस्टिक टरिटरी हुंद है, जो समुदर दे नाल, साधे देश्टा हिस्सा लगद है जो इंटरनेश्टन समुदर है, उस्तों इलावा एक सीमा तक किसे देश्टा जड़ा समुदरी एरिया है ओ भी क्रेलू खेतर दा हिस्सा हुंद है आँ गल कर देश्टा बड़ा इंपोर्टन टापिक है, नॉर्मल रेजिडेंट्स ओफ कांट्री किसे देश्ट देश्ट सदारन वसनीक किनू मनने जान देश्टा जान देश्ट जड़ा व्यक्ति रहन देश्ट देश्ट वसनीक आँ इनुँ क्लियर करिए आपना नेशनल इंकम देबर पस्टो ए रेजिडेंट्स ओफ ए परसन एक सदारन वसनीक असी उस व्यक्ति नू मनने है और इंस्ट्यूशन जाओ संस्था नू जो सदारन व्यक्ति देश्ट रहन दे ते ओधी आर्थिक गति विदियां दा के इंदर वी ओही देश है इस तो इलावा बड़ी इंपोर्टेंट गल है सदारन नागरिक दा जदो डिसीजन लेने ता ही असी किसे देश्टा सदारन वसनीक मान दे है क्लियर हो गया ता इस देवारे सानू प्लियर होना चाहिंद है कि असी सदारन वसनीक की नू मनने है क्योंकि सदारन वसनीक का दी इंकम नू असी नेशनल इंकम देविजिक मेजर कॉंटेंट दे रूप ची यूज कर दे अव बल करने आगे दूसरा बड़ा important content जिदे बारे confusion होंद है gross ते net gross नो मैं जी नाल दिखा रहे है, net नो एन दे नाल ते आन रखे हो, gross मैंने कुल, net मैंने शुद, फिर दोना जो फर्क की है National income दे purpose तो gross ते net बड़े important concepts ने दे wider concepts ने वो national income आपर, gross and net are very wider and important concepts, from production point of view, depreciation is very important तो नो इस चीज पता होनी चेंगे है, जो उत्पादन दी गतीविदियां होंदियांने, किते वी देश देविच चाहे वस्तुआ पैदा गितियां जारियांने तो उन्ना वस्तुआ नो पैदा करन ली बहुत सारी स्थाई संपतियां दी वर्तों होंदियां जिमें machinery, building, furniture इना नो उसी fix assets कहने हैं समेने नालना इना दा मुल कट दै, मुल दे वीच गिरावट आंदियां उस गिरावट नो किसा आवट नो उसी depreciation कहने हैं depreciation is known as the consumption of fixed assets power जडियां स्थाई संपतियां ने उनना दा उपोग हो जन्द है कि जडियां स्थाई संपतियां जिमें मैं अंदर से है machinery, building इस सारी संपतियां ने इस्तरा न दिया ग्रोस ते नेट दे विच जड़ा basic difference है तो आन रखे हो आशा बदा है depreciation जे कदे G ते another difference करने है ता depreciation दिमाग से रखो स्थाई संपतियां दी किसावट जे gross जड़ा हों दे net तो जे gross मिलाने है ता depreciation add हो जन्द है net net थोड़ा हों दे हो दे चो depreciation minus हो जन्द है gross दे विचो ता gross product जड़ों भी उसी gross कुल उतपाद पता करने है किसे भी aggregate facts जड़े अपा अगेगाल करांगे ता उते net product दे विच depreciation नो add कर दो ता gross बन जन्द है जैसी net product करने है ता gross दे विचो depreciation minus कर दो जिन्नों मैं किसावट कर रहे है साफ रखो दिमाग से मैं G दा N बनाना है जा N दा G depreciation major content है G नो N इच convert करने है ता जी चो depreciation minus कर दो पाव कुल दे विचो किसावट जड़ी depreciation है उन्नों minus कर दो जेकर मैं N दी value calculate सानूप पता है कि दित्ती होई है आसी gross दी value कर नहीं है ता net दे विच depreciation एड़ कर दो याद रख्यो बड़ा important concept ता same ओही गल मैं पंजाबी चीवेते दसी है कुल उत्पाद दा मनलों शुद उत्पाद दे विच जो कमी पाव के सावट depreciation उन्नों एड़ कर दो जैसी कुल बनाने है जै शुद पदा करने है ता कुल दे विचों depreciation नों minus कर दो clear? हाँ जी अगे बड़ा important concept ही हो रहा है domestic versus national domestic नों अपन धीनल शो कर दे national income दे concept कर दे होई ते national नों end देनाल domestic मैंने करेलू national मैंने रास्ट्री पताई लग रहे हो ना करेलू देश दी चार देवारी जिताख लगदा है ते national में जोदो रास्ट्री गल करांगे थोड़ा wider concept है domestic नेशनल वरी important concepts for national income देन्च अगरीगेट्स जोदो सी रास्ट्री आमदं दे रास्ट्री आमदन अल सब्समूँखा दी तो देविच डिमेस्टिक नेशनल भी बड़े महत्वपून कॉंसेप्स ने जी में पहला में अदस है ग्रोस थे नेट डा डिमेस्टिक रिलेट्स वी दा जोगराफिकल टेरेट्री ओफ कंट्री डिमेस्टिक दा मतलूप करेलू दा मतलो देश दीप गोली के रिया है नेश देश दीप डिमेस्टिक टेरेट्री वड़े वाइडर कंसेप्स ने जेकर असी नेशनल इंकम दी गल करिये दोना देवी चे बेसिक डिफरेंस याद रखो बेसिक डिफरेंस बिट्विन बॉत इस नेट फेक्टर इंकम फ्रॉम एवरोड बहुत महत्त पूर नहीं वी वि विदेशा तो भी आजन प्राप्त होंगी ताँ रास्ट्री आजन बश्ब्रॉत करने इसकार डेश करके डिमेस्टिक टे सिट नेशनल और येशनल इस एक्प्वेश प्रॉम के बेसिक डिफरेंस सिर्फ विदेश श O विंजभ ऻपरत ता रास्ट्र दी साधनामदन आजोगी जिन्हों आसी national income कहने हैं इस्तों इलावा जे सानों national तो domestic बनाना है ता national चो विदेशांदी जड़ी साधनामदन है वो minus कर दो तो साड़े कोल domestic दी value कहने हैं तो domestic product जो तो भी करना है national product चो net factor income from abroad minus कर दो जे national product करना है तो domestic production दे वीचे net factor income from abroad add कर दो clear एक बड़ा important concept है aggregates एसे तरह पंजाबी दे वीच भी same चीज़ है क्रेल उत्पाद देशते अंदर रास्ट्री उत्पाद देविच विदेशां तो शुद्ध कारक मींज साधन आमदन माइनस कर दो रास्ट्री उत्पाद जे calculate करना है तक्रेल उत्पाद जिन्हों मैं domestic product कह रहे है domestic produce कह रहे है ओदेशे विदेशां तो उपरा तो शुद्ध साधन आमदन add कर दो जोड दो पाव दिमाग से रुखो इक गल डियर स्टुडेंट्स के दी ते यान domestic ते नेशनल देवी चे फर्क सिर्फ विदेशां तो आमदन वाली साधन आमदन दा फर्क है शुद्ध साधन आमदन ते अग्गे वाद देवासी गल कर देश तो अगे बड़ा और कैपिटल थे एंटरपर्नियोर समझ लागया उचारो साधना दी जो लागत आं दिया जिस दिन आल वस्तुआ दी पैदावार हो रही है उस लागत दे जोडनों सी फैक्टर कोस्ट कहने साधन लागत एफ सी वस्तु फैक्टरी जो त्यार होगी ओदे फैक्टर कोस्ट जो नू बनांते लागत आई फिल जूँही वस्तु फैक्टरी तो बार निकल दिया उसे टेक्स लगजन देने सरकार दे बहुत सारे फिर ओं मार्किट प्रैस बन सब्सक्राइब बजार्श जो परचली कीमत है तुना जो फर्क किने पाया गौर्मेंट ने जो टेक्स लगाए तो इस गल्दी गाल कर दें आप इस गालवारी चर्चा करें नेशनल इंकम या फैक्तर कोशस टे मार्कुलेड की ते जांगे याँ स्ब्सक्राइब जो बनान दे लगत आई है साधना धी लेवर कैपिले रहार पाने उत पादन दे जो साधन ने उननना धी लागत जो इस Hem उन्हों सी फैक्टर कोस्ट जा साधन लागत कहने हैं ताँ फर्क किस चीदा हो गया क्योंकि गॉवर्मेंट इंपॉजी निचे देखो मैं एक नोट दीता है त्यानल स्टुटेंट्स रैड दो देनाल इंकनाल गॉवर्मेंट इंपॉजी इंडिरेक्ट टैक्सिस ओन कोस्ट सिरकार फैक्टर कोस्ट साधन लागते बहुत सारे टेक्स लगान दी है समझे लागे आनों वसी अपर्तक कार कहने हैं अपर्तक कार की हुम देने जापर्तक की यह देना डिलेटेट अलड़ी पहला वीडियो है मेरे इस चैनल ते इस तों इलावा ज़दों टेक्स लाग ज ज़न देए ता दोनाते में बेसीक डफ्रेंस ज़ॉयें डिलेट इंडिरेट टेक्स क्ल् dazu मतलब की हुम देर यास लोँ में ख्लेर करम्ने ती देखेल अडिव ने मार्किट साव ने मार्किड प्राइस फ्टर कोस्ट दें जैं डिलेट करता मार्किड प्राइस हागया कई वारी वस्त वादी production ते tax भी लगान दी है ते बहुत सारी production दे होते सरकार subsidy भी दन दी है छोट दे दन दी है producer नू indirect taxes दे विचो subsidy minus कर दो तो net indirect tax आजन दे clear हो गया जे market price factor cost दे विच net indirect tax add करके आजन दे तो factor cost आज़ी साधन लागतों कि में है कि बजार मुल दे विचो net indirect tax minus कर दो तो साधन लागत आजन दी है clear factor cost हुना सी गल कर दे aggregates दे नेशनल इंकम दे जो aggregates दे गल कर दे तो दो ग्रूप आज बढ़के देखे जाने ने एक ता market price एक factor cost दे चार ही market price देने चार ही factor cost देने GDP पहला है नोग पढ़ना सिखो फिर अगके calculation करने है बढ़ी आसान होजन नहीं है और छेची जानों के आंच रखते वे बाच बढ़ा easy होजेगा GDP G means gross D means domestic P means product gross domestic product NDP फिर की हो गया सिरफ N दा फरक पे है G तो net domestic product फिर GNP आ गया gross national product याद रखो gross national product NNP की है net national product जोदो N centers आ रहे है that is used for national not net जोदों विजकार है ते इन टर्म्स देना दे अगके है GDP gross domestic product NDP की है net domestic product gross national product GNP net national product NNP same चार ही market price ते calculations हो नहीं आने national income ना related aggregates ने ते same factor को ते FC दे होते याद रखो dear students G ते एन जे इस abbreviated short शब्दान दे starting जने था उनना ता मझलो gross ते net है gross ते net दे वीज़ फरक किसी दे इनना सी जनार्स रखना बड़ा जरूरी है key point ने important to keep in mind G and N जे किसे aggregate दे starting चार्टिंग चार्टिंग लगे वे ने शुरूच G ते N मतलो gross ते net दोना जे फरक सिर्फ depreciation दा हुंदा है याद रखो N ते D national ते domestic यह aggregate दे center चार्टिंग यूज हुंदे जी में G N G D पी क्या सी GDP gross domestic product ताँ D center से आगया इस तरह N and D जो तो इस center चार्टिंग ने ताँ N ते D terms N means national D दा मतलब किया domestic ओके abbreviated शिव्दा दा मतलब है इनना दोना जो फर्क से रफ विदेशना तो उप्राब सुद साधना आम देना ना नेट फ्रेक्टर इंकाम फ्राओं एब्राओं MP ते FC market price ते factor cost बजार कीमत ते साधन लागत देविच फर्क किदा हुंदे NET indirect tax दा जे सानुए छेजी जां क्लियर ने ना साधक कोई भी एग्रिगेट दा कंसेप्ट एक्जाम दे विच गलत नहीं हो सकता त्यान रख को इसकाल में आव हुन तो नुदस है एग्रिगेट सो जड़े आठ ने एक दूसरे तो calculations की में हो दिया सब तो पहला GDP काड़ रहे हैं मालो सी market price की कुछ नहीं हागा साधे कुल फर्स टाइम असी किसे देश दी ग्रोस डिमेस्टिक परड़क्ट कर रहनी है कुल क्रेलू उत्पाद बजार की मते market price जिन्नी total quantity produce की थी जिन्नी मात्रा दी पैदावार होई उन्हों market price पार unit दे ना कुल क्रेलू उत्पाद जे हुना सी GDP तो NDP बनाना है ते आनल देखो दोना जी फर्क की दे जी तो N ग्रोस तो नेट बाकी सारा होई है ताँ फर्क कादा हुन दे जी ते एंच में हुनी दे से depreciation के सावट है जड़ी हो माइनस कर दो क्योंकि नेट काट हुन दे ग्रोस जादा हुन दे उस चो depreciation माइनस करती ता साथे खोल शुद क्रिलूत बाद आ गया जे मालनो सानू NDP at market price पता सी GDP बनानी है market price हो ताँ depreciation एड होजेगी क्लियर हो गया जी ते एंदा difference किसे भी aggregate नू कैल्कुलेट कर दे हुए जे मालनो सानू G वाला पता है N वाला करने है या N वाला पता है G वाला के लिएड करने है ग्रोस ते नेट दिमेंगल कर रहे है ता depreciation major player है Next student एक गिवाद ने है Next रहे साथे को जी एनपी ग्रोस नेशनल परड़क्ट आ जो हुन Domestic तो National बनजन दे National तो Domestic ता त्यान रखो उन GNP at MP एक GDP at MP है दोना चो देखो फर्क की दे है N ते D दा जे सेंटर चे N ते D दे एक National एक Domestic है क्रेलू दोना चो बेसिक फर्क की दा हुन दे Net Factory Income from Everod दा विदेशा दो प्रात शुद साथे नाम दे क्रेलू दे विचे विदेशा दी आम दन जोड़ दो ता National आजन दी है National दे विचे विदेशा दी आम दन कटा दो माइनस कर दो ता Domestic आजन दे है एही एत effectiveness N ते D दे विचे से की ते National दीता बेशे Domestic देता बेहने National असरी calculate करने ता Net Factory Income from add होगी अग्या जो NNP NNP माल लो सानू G पता है NNP calculate करने GNP gross national product at market price calculate करने जोना जो फर्क देखोगी दे जी ते N दा दोना जो फर्क कौन पांदे जी ते एने चे ग्रोस ते नेट देवी चे डेप्रिशेशन किसा अवट माइनस करते इस चोँ डेप्रिशेशन जी असी national दीता वे NNP at market price calculate करने gross national product का depreciation add कर दो clear होगी एसे तरह NNP जुरूरी नी इस तरंग नाड़ होंदी है NNP at market price आसी NDP at market price चो भी कड सकते हैं जेसा अनू NDP at market price देती भी है शुद क्रेलू उतपाद कड़नी आसी शुद रास्ट्री उतपाद है D ते एन दा फर्क है ता net factor income from एर वाड़ा एड़ कर दो जेकरासी एन तो D बनाने नेट तो सौरी नेशनल तो domestic बनाने रास्ट्री तो क्रेलू बता करने ता net factor income from एर वाड़ माइनस कर दो next one GDP gross domestic product at factor cost market price दे concept clear होगे हुन आपको factor cost दिखल कर दे साधन लागत gross domestic product at market price मलो GDP at FC calculate करने ते सहनो GDP at market price दिथा वे दोना जे फर्क देखोगी है एवी GDP है एवी GDP है फर्क किया है एफसी है ये market price है जिकर ये हुजा हुन दे एक्जाम जे ता market price दो factor cost दे विच बदलना बड़ा असान है क्योंकि दोना जे basic difference net indirect tax दा हुन दे GDP at market price चो net indirect tax माइनस कर दो ता साधन लागत आ जोगी GDP at factor cost वाली indirect tax दे विचोंड subsidy माइनस करांगे जे net indirect tax नहीं दिते हुन ता भी net indirect tax आ जन्द है ये वी त्यान रख्यो GDP at market price माल लो असी calculate करना GDP at factor cost दिता हुए ये वी हो सकते के साधन लागत ते कुल क्रेलूथ पाद दिता हुए साधन लागत दिता हुए ते बजार कीमत ते कुल क्रेलूथ पाद पता करने ता सी net indirect tax विच आड़ करता था domestic तो की बन गया सॉरी त्यान रखो ता फेक्टर कोस्ट तो की बन गया market price जो तो भी शुद अव पर तक एड़ करता हुए ता बजार कीमत दे विच कनवर्ट हो जन्द है बदल जन्दी है साधन लागत अब की है NDP at factor cost जिनू NDP at FC दा मतलब इनू पडंदा तांगे ही हुए अन्दा मतलब net domestic product at factor cost पडंदा टंगे है नू कदे भी जे market price जा FC दिता वे factor cost ता at FC at MP एमे पड़ दे आँ सी वजार कीमत ते साधन लागत ते अउगल कर दे है मालो सानू GDP at FC दिता जिता दे कैल्कुलेटर सी करने NDP at FC दोना जब फर्क लबो की है जी ते अन दा जी दे अन चे डिफरें मार्किट प्राइस करती अगे NDP at FC मालो सी कैल्कुलेट करने NDP at market price दिता वे ता फर्क की दे दोना चे सिरफ FC दे MP दे market price दे factor cost साधन लागत दा उन्हां दोना जंतर की दा हुंदे net indirect tax दा ता net indirect tax minus करते जे साने GDP at factor cost कैल्यूलेट करने है NDP at factor cost दिती भी है सोचो dear students एथे भी DP at factor cost है एथे भी DP at factor cost है डिफरेंस की दा है सिरफ G ते N दा gross ते net दा depreciation एड करती net आपने अब जीच बदल गया gross कुल चागया शुद्ध है जड़ा depreciation वनला किसा वट इसी तरह जे साननों NDP at factor cost दिती भी है मालों लों दिती भी है NDP at factor cost त्यासी calculate करने है NDP at MP market price कडनी है MP दे FC छ फर्क की दा हुंदे net indirect tax दा market price जादा हुंद है हमेशा याद रखो factor cost का अट क्योंगी tax जुड़ जण देने add होगे साड़े को नेट इंड टेक्स clear gross national product at factor cost और gross national income अपन national income ते आगे जी हुन कुल रास्ट्री आमदन कीनू गेंदेने याद रखो जेक दे exam दे विच कुल रास्टी आमदना जे ता उन्हों उसी gross national product at factor cost कहने है साधन लागत ते जो साधना दी लागत आई है ये दे विच भी same concept रखने ने वही दिमाग जे जी एनप at factor cost calculate करनी है मनलो GDP at factor cost दिती भी है exam जे डी ते एन की दा फर्क है national ते domestic क्रेलू देती भी है तासी net factor income from abroad add कर दागे विदेशा दो प्राद साधना दागे जे साननो GDP at market price देती भी है मनलो GDP at factor cost करनी है ता ये दे जो देखो फर्क की दा MP ते FC दा ता दोना जो basic difference की दा हुंद है net indirect tax दा market price जादा हुंद है उस चो net indirect tax शुद अब पर तक पर माइनस करते ता साधन लागत आगी factor cost जी एन पी एट MP ते जी एन पी एट FC दोना जी फर्क देखोगी देखे जी एन पी जी एन पी ए एफसी है साधन लागत दिती भी है market price पता करना है ता net indirect tax एड करते इस तों इलावा डिये स्टुएंट सब तो जी एन पी एट FC कहने है कदे एक्जाम चाहिए calculate national income राश्ट्री आमदन पता करो इदा मतलो एन पी एट FC मांग रहे है net national product at factor cost शुद्र राश्ट्री उतपाद साधन लागत दे साधन लागत दे शुद्र राश्ट्री उतपाद में असी राश्ट्री आमदन कहने है मालो FC पता है असी calculate करना है NNP at FC क्योंकि राश्ट्री आमदन काड़ रहे है ता दोना जब फर्क किया थे आनल देखो जीते एन दा जेकर इस तरह है ता depreciation माइनस करना है gross तो net बनान ली शुद्र बनान ली कुल तो किस आवट माइनस करती जेकर सानो NDP at FC पता है मालो ए दिता ह है NDP at FC फेरा सी NNP at FC कटनी है जिन्हों सी राश्ट्री आमदन कह रहे हैं तो दोना जब फर्क की रहा है बाकी सब कुछ मिलता है सिरफ D ते एन दा सेंटर जने जड़े एन नेशनल है D domestic है करेलू ता करेलू देविच विदेशादी आमदन जोड़ तो ता राश्ट्री ब दिता हो है कि NNP at MP है पर की दें MP ते हैं सीधा मार्किट प्राइस दिता है साधन लागत बना नहीं है ता नेट इंडरेक्ट टेक्स माइनस करता है कोई भी एग्रिगेट कैलकुलेट करने डियर स्टुडेंट्स जिड़े जी एन पी एन एन पी एन एन पी जी एन डी एन दिमाग से रोखो कि केड़ा इशबद की कह रहे हैं फैक्टर को स्टे मार्किट प्राइस दा दिमाग से रोखो हर कैलकुलेशन होजेगी एग्रिगेट दी जे कर साथे दिमाग से एक कॉंटेंट पर एवाट जी वर्सीज एन फर्क की दा हुंदा है डैप्रीशेशन दा ए ओ जी एन ने जड़े किसे भी एग्रिगेट दा पहला लेटर हुंदा है एन वर्सीज दी नेशनल वर्सीज दिमेस्टिक रास्ट्री वर्सीज रास्ट्री ते क्रिलू दे विच फर्क एहे किसे भी एग्रिगेट दा सेंटर वला इलफा वेल्ट हुंदा है या बिचका दोना चांतर होंदे नेट फेक्टर इंकम फ्रॉम एवरॉड दा MP ते FC मार्केट प्राइस ते स्थेक्टर कोस्ट बजार कीमत ते साधन लागत इन्ना चेट डेफ्रेंस होंदे सिर्फ टेक्स जिन्हों सी जब दोनाने तो सब्सक्राइब दोनाने तह नेट फेक्टर इंकम फ्रॉम एवरॉड जोड़ दो देज MP जादा हुंद है FC काट Market Price जादा हुंद है क्योंकि Tax जुड़ जन देने मल वसी Market Price तो Factor Cost Calculate कर ली है ता Market Price जो Net Indirect Tax Minus कर दो जे Factor Cost दे विचे हो MP उनाना है Market Price तो Net Indirect Tax की कर दो विच एड कर दो ता Market Price आजेगा यह है Basic Content So dear student I think the whole concept is Little lengthy But very important बहुत वड़ा टॉपिक है बहुत इंपोर्टन टॉपिक है एक complete चैप्टरी complete वीडियो दे बीच इसे चैनल दे उते complete वीडियो है इस दे रिगार्डिं के National Income तीन मेथड़ जनाल की में कैल्कुलेट करते ने अज जैसी गाल कीती National Income दे रिलेटे एग्रिगेट सी I think the whole concept is clear जै किसे नूँ किसी चीज़ दे डाउट है नीचे comment box जागे comment तो I will try to clear it even there आन वालियां बहुत सार याँ वीडियो देखो जड़ियां वीडियो अलड़ी पहला ने उना नूँ भी देखते रहो तक्यू वेरी मुझ